हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Bharat की एक बहुउद्देशीय परियोजना जिसका नाम National River Linking Project है, इसको हिंदी में राष्ट्रीय नदी जोड़ो परियोजना के नाम से जाना जाता है। याद रखें कि इसी प्रोजेक्ट का एक भाग है कोशी मैची लिंकिंग प्रोजेक्ट, अर्थात इस प्रोजेक्ट के तहत बिहार का शोक कही जाने वाली कोशी नदी के जल को नियंत्रित किया जाना है और साथ में यहां पर प्रतिवर्ष जो बाढ़ की स्थिति उत्पन्न होती है, जिसके कारण बेसिकली बिहार का सीमांचल वाला भाग ज्यादा प्रभावित होता है, इसको नियंत्रित किया जाना है। क्या है ये पूरा मामला जानेंगे आज के इस वीडियो में। मेरा नाम है Abhishek Kumar और आप सभी का पुनः स्वागत है StudyIQ IAS के हिंदी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। देखिएगा, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक्चुअल में यह जो National River Linking Project है, जिसको एनआरएलपी के नाम से जाना जाता है, एक्चुअल में यह एनआरएलपी ये भारत के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट के तौर पर देखा जाता है, क्योंकि यहां भारत में कई ऐसे राज्य हैं जो कि हर वर्ष बाढ़ से प्रभावित होते हैं और साथ में कई ऐसे राज्य हैं जो कि सूखाग्रस्त स्थिति से प्रभावित रहते हैं। अब यहां पर आवश्यक यह है कि एक वह नदी जिसमें जल की मात्रा बहुत ज्यादा है और एक वह नदी जिसमें जल की मात्रा बहुत कम है, यदि इन दोनों को एक नहर के द्वारा आप जोड़ देते हैं तो नहर के द्वारा जोड़े जाने पर आप पाएंगे कि वह नदी जिसमें जल की मात्रा ज्यादा है उसका पानी नहर के माध्यम से आप ले जा सकते हैं कहां पर, उस नदी में जिसमें जल की मात्रा अपेक्षाकृत कम है। यानी कि एक पंथ दो काज वाली स्थिति, एक तीर से आप कई निशाने यहां पर लगाएंगे। कैसे? तो यहां पर जिस नदी में जल की मात्रा ज्यादा है, यानी कि यहां पर यदि जल ज्यादा है तो यहां पर बाढ़ की स्थिति है, और वह क्षेत्र जहां पर जल की मात्रा कम है यहां पर कई बार आप देखते हैं कि सूखा की स्थिति उत्पन्न हो रही है। और यदि आपने इन दोनों को जोड़ दिया तो इन दोनों को जोड़े जाने पर यहां पर इन दोनों में ही जल की मात्रा पर्याप्त या फिर जल की मात्रा को आप नियंत्रित कर सकते हैं। और यदि इन दोनों नदियों में जल की मात्रा नियंत्रित हो गई तो वह क्षेत्र जहां पर कृषि पर आधारित अर्थव्यवस्था या फिर मैं यूं बोलूं कि एग्रीकल्चर प्रभावित हो रहा था बाढ़ के कारण, और दूसरा वहां पर जहां एग्रीकल्चर प्रभावित हो रहा था सूखा की स्थिति के कारण, इन दोनों ही परिस्थितियों को आप सामान्य अवस्था में ला सकते हैं कि यहां पर आपने बाढ़ की स्थिति को रोक लिया और यहां पर जो सूखाग्रस्त क्षेत्र थे उनको जल की आपूर्ति हो गई। तो यहां पर याद रखें कि बहुउद्देशीय परियोजना का अर्थ यह होता है कि ना केवल वहां पर एक उद्देश्य की पूर्ति के लिए कार्य किया जा रहा है, अपितु कई उद्देश्यों को समाहित कर कर उस प्रोजेक्ट को चलाया जा रहा है। इन्हीं में से एक है National River Linking Project, जिसको कॉल किया जाता है एनआरएलपी। यह पहले भी एग्जाम में आ चुका है और बेसिकली यह बहुत समय से चल रहा है। इसी का एक एग्जाम्पल है केन बेतवा लिंकिंग प्रोजेक्ट। और अब हमारे सामने निकल कर आ रहा है, देखिएगा जैसा आप मेरे पीछे पेपर की कटिंग देख पाएंगे कि बजट 2024-25 जो पेश किया गया है, इसमें आपने न्यूज में भी देखा होगा कि बिहार को कुछ ज्यादा महत्व मिला। और यहां पर बिहार को याद रखें कि दो के पश्चात से यहां पर कुछ सौगात देने की बात चली आ रही थी, अर्थात यहां पर वह क्षेत्र जो कि बिहार का बेसिकली सीमांचल प्रांत कहलाता है या फिर सीमांचल एरिया कहलाता है, आप मेरे पीछे देख पाएंगे कि यह वाला एरिया, इसको कॉल किया जाता है सीमांचल। एक्चुअल में यदि मैं भारत का मैप बनाकर यहां पर आपके सामने प्रस्तुत करूं तो शायद आप बेटर तरीके से समझ पाएंगे कि यहां नेपाल वाले रीजन से जब यह कोशी नदी भारत में प्रवेश करती है तो एक्चुअल में यह सात धाराओं के रूप में, यानी कि सात अलग अलग धाराओं के रूप में यह भारत में आती है। और जब यह भारत में आती है तो यह कहलाती है सप्तकोशी, यानी कि पूरे भारत में नहीं अपितु कई एरियाज में इसको सप्तकोशी कॉल किया जाता है। अब ये जो सप्तकोशी है यह इस वाले रीजन से यानी आती है और बिहार वाले रीजन में पहुंचकर यह कई धाराओं में विभाजित होती है, जिसके कारण यहां पर बाढ़ आती है। और साथ में चूंकि यह हिमालयी नदी है, that is why कि इसमें जल की मात्रा पर्याप्त होती है, अर्थात जल की कोई भी किसी भी प्रकार की यहां पर कमी नहीं होती है। इसके कारण जो किशनगढ़ वाला क्षेत्र है और साथ में यानी कि बेसिकली जो सीमांचल वाला एरिया है जो कि नेपाल के साथ सीमा बनाता है, वहां पर आप देखेंगे कि अक्सर बाढ़ देखी जाती है। किशनगंज हो गया, अररिया क्षेत्र हो गया, कटिहार हो गया और पूर्णिया हो गया, ये चार क्षेत्रों में आपको ज्यादा बाढ़ देखने के लिए मिलेगी। यदि मैं आपके सामने एक और मैप प्रस्तुत करूं तो शायद आप इससे बेटर तरीके से अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि यह है सीमांचल वाला रीजन और यह है कोशी का वो वाला रीजन जहां पर एक्चुअल में कोशी नदी प्रवाहित होती है। तो यहां पर इस समस्या को खत्म करने के लिए, यानी कि यह आज की समस्या नहीं है, लगभग यह बहुत लंबे समय से चली आ रही है और इस पर बहुत लंबे समय से विचार किया जा रहा है। परंतु 2019 में जब यह National River Linking Project इसके लिए मंजूर किया गया था तो सबसे बड़ी समस्या यह आई थी कि सर यहां पर जो धन व्यय होने वाला है, इस धन की आपूर्ति कहां से होगी। यानी कि बात होती थी परंतु डॉक्यूमेंट में होती थी, लिखित प्रमाण या फिर इसका प्रैक्टिकलिटी में आप एप्लीकेशन नहीं कर पाते थे, इसको एप्लीकेबल नहीं कर पाते थे। परंतु वर्तमान की समस्या को देखते हुए और वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए यहां पर अब लगभग उनचास सौ करोड़ इस प्रोजेक्ट के लिए केंद्र सरकार द्वारा मंजूर किए गए हैं। और यदि यह प्रोजेक्ट सफल हो जाता है तो मैंने फिर से आपको बताता हूं कि एक पंथ दो काज वाली यहां पर स्थिति उत्पन्न होगी। अर्थात ना केवल आप कोशी नदी में आने वाली बाढ़ को रोकेंगे, ना केवल बिहार को मुक्त करेंगे, बल्कि वह नदी जो कि महानंदा की सहायक नदी मानी जाती है, that is मैची, मैची नदी में जो सूखा की स्थिति है, अर्थात मैची नदी का जो जलस्तर बेसिकली बहुत ज्यादा कम होते जा रहा है समय अनुरूप, तो इसको भी आप मेंटेन कर पाएंगे। यहां पर मैं आपको बता दूं कि कोशी नदी के बारे में यदि हम जानना चाहें तो कोशी नदी का उद्गम बेसिकली हिमालयन क्षेत्र से होता है और हिमालयन क्षेत्र वह भी कौन सा, तो एक्चुअल में जो चीन और नेपाल के मध्य वाले पार्ट में स्थित है। देखिएगा, यदि आपको इस पूरी पीडीएफ, इस पूरे वीडियो की पीडीएफ चाहिए हो तो आप मेरे टेलीग्राम हैंडल ज्योग्राफी बाय Abhishek Kumar से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। हर वीडियो खत्म होने के पश्चात मैं यहां पर पीडीएफ अपलोड करता हूं, क्लियर। तो ज्योग्राफी बाय Abhishek Kumar, और यदि ना मिले तो आप नाम चेंज करके यहां पर देख लीजिएगा अभिषेक कुमार ज्योग्राफी। एक्चुअल में कई स्टूडेंट्स ने मुझे बताया था कि सर अभिषेक कुमार ज्योग्राफी लिखने पर आ रहा है, तो ज्योग्राफी बाय Abhishek Kumar या फिर Abhishek Kumar geography Telegram channel पर जाकर आप इसकी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। यानी कि एज it is यहां पर वही कंटेंट लिखा हुआ है जो कि आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव के हिसाब से काफी इंपॉर्टेंट माना जाता है। याद रखिएगा कि चीन नेपाल क्षेत्र से यह उत्पन्न उद्गम लेने के पश्चात यह भारत में प्रवेश करती है, और भारत में ये किस क्षेत्र से प्रवेश करती जगह है, एक स्थान है, वहां से ये भारत में आती है और कटिहार के पास पहुंचकर ये अपनी गंगा नदी में मिल जाती है, अर्थात ये गंगा नदी की मेन ट्रिब्यूटरी कहलाती है। गंगा नदी की यदि सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी की बात की जाए, सबसे बड़ी सहायक नदी की हम बात करें तो ये यमुना है, पश्चात घाघर है, और इसके पश्चात कोशी आती है, जिसको हम कई बार सप्तकोशी भी नाम देते हैं। यानी कि यहां पर कई अलग-अलग धाराओं के मिलने से इस कोशी नदी का उद्गम होता है या फिर इस कोशी नदी का निर्माण होता है। दैट इज वाई कई एरिया में आप पाएंगे कि इसे सप्तकोशी भी कॉल किया जाता है। और यही जाती है कटिहार में और अपना जल विसर्जित करती है कहां पर, गंगा नदी में, जिसमें से कुछ सप्तकोशी जो आ रही हैं इनमें आठ रिवर्स हैं कुल मिलाकर। अब आठ नदियां हैं, सप्तकोशी क्यों कहा जाता है? तो बेटा जितनी भी नदियां हैं उनमें से सात नदियों के नाम के अंत में आपको कोशी दिखाई देगा, दैट इज वाई इसको सप्तकोशी कॉल कर लिया जाता है। जनरली यदि देखा जाए तो इससे भी अधिक नदियां हैं, इसकी इससे भी अधिक सहायक नदियां हैं, बस ये एक टाइटल मिला हुआ है इसको। याद रखें कि यह अरुण नदी, यहां पर आती है तमोर नदी, क्लियर। और ये दोनों कहां से निकलती हैं? तो ये दोनों ही निकलती हैं तिब्बतियन प्लेट्यू वाले क्षेत्र से, यानी कि कंचनजंगा के आसपास वाले एरिया से। सुनकोशी आती है इसी में, तमकोशी नदी आती है और इसी में भोटे कोशी और साथ में इंद्रावती नदी भी आपको देखने के लिए मिलेगी। ये इंद्रावती नदी वह नदी नहीं है जिसको आप समझ रहे हैं, ये इंद्रावती है ना कि इंद्रावती। इंद्रावती म्यांमार की नदी है। ये कहां पर बहती है? ये म्यांमार में प्रवाहित होती है। अब यदि मैं बात करता हूं तो एक्चुअल में ये जो प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है जिसको एनआरएलपी अर्थात National River Linking Project के तहत चलाया जा रहा है, जरा इसके बारे में हम जान लेते हैं कि एक्चुअल में यह प्रोजेक्ट क्या है। देखिए यहां पर ये सभी बातें लिखी हुई हैं जो जो मैंने अभी आपको बताई हैं। जरा इसको देखिएगा कि जो कोशी मैची लिंकिंग प्रोजेक्ट है ये एक्चुअल में है क्या। तो देखना, यदि मैं यहां पर एक मैप ड्रॉ करना चाहूं तो उस मैप के अकॉर्डिंगली आप समझना कि भाई यहां पर आता है क्या, यह है हमारे गंगोत्री ग्लेशियर, फिर आपको दिखाई देगा सतोपथ हिमानी और साथ में केदारनाथ, क्लियर। अब मैं इसको शॉर्ट में लिख देता हूं भाई कि यहां पर यदि आप देखेंगे तो गंगोत्री ग्लेशियर, फिर यह है केदारनाथ और यह आपको देखने के लिए मिलता है सतोपथ हिमानी। यहां से निकलती है भागीरथी नदी, यह है भागीरथी, और ये देवप्रयाग में एक्चुअल में मिलती है इस अलकनंदा नदी से। और यदि मैं बात करता हूं तो यह अलकनंदा नदी का भी निर्माण दो धाराओं के मिलने से होता है, एक है धौली गंगा और एक आती है विष्णु गंगा। यहां से निकलती है मंदाकिनी और ये मिलती है किससे? अलकनंदा से। याद रखें कि यहां पर हरिद्वार के पास ये देवप्रयाग, देवप्रयाग से नीचे हरिद्वार और हरिद्वार के पास पहुंचकर जब इनका संगम होता है अलकनंदा और भागीरथी का, तो इनकी संयुक्त धारा कहलाती है गंगा। और इस गंगा में आप पाएंगे कि दो प्रकार की सहायक नदियां हैं, एक हैं उत्तरी सहायक नदियां जो कि बेसिकली हिमालयन क्षेत्र से आती हैं, और एक बच्चे आती हैं दक्षिणी सहायक नदियां जो कि बेसिकली कहां से आती हैं? पेनिनसुलर इंडियन रीजन या फिर प्रायद्वीपीय भारतीय क्षेत्र से ये आती हैं। क्लियर? इनका क्रम किस प्रकार है? तो यह है रामगंगा, गोमती, घाघर, गंडक, फिर आती है रामगंगा, गोमती, घाघर, फिर गंडक, गंडक के बाद आती है कोशी, और कोशी के बाद बच्चे आपको देखने के लिए मिलेगी that is Mahananda. यानी कि यदि हम महानंदा की बात करें तो ये जो महानंदा है ये वेस्टर्न मोस्ट रिवर है। क्लियर? वेस्टर्न मोस्ट ट्रिब्यूटरी मानी जाती है, गंगा की सबसे पश्चिमी सहायक नदी मानी जाती है। और इसी महानंदा की एक और रिवर है, सहायक नदी है, जिसका नाम दिया जाता है बच्चे, ये है हमारी क्या, इसको नाम दिया जाता है मैची। अब इस मैची में जल की मात्रा घट रही है और यह है हमारी सप्तकोशी या फिर इसी को कॉल किया जाता है कोशी रिवर। अब एक्चुअल में इस मैची को जोड़ा जा रहा है इस कोशी से, जिसके द्वारा एक नहर का निर्माण किया जाएगा और इस नहर की लंबाई लगभग होगी 76 किलोमीटर, है ना, इस नहर की लंबाई होगी 76 किलोमीटर। तो वह एरिया जहां पर जल की आपूर्ति कम है उनको भी नियंत्रित कर लिया जाएगा, और साथ में वह एरिया जहां पर जल की आपूर्ति ज्यादा है यानी कि वो बाढ़ की स्थिति उत्पन्न कर रहे हैं उनको भी कंट्रोल कर लिया जाएगा। सेम एज प्रोजेक्ट आप पाएंगे कि नीचे भी, यानी कि जब इनकी दक्षिणी सहायक नदियों को देखते हैं तो यहां से यमुनोत्री ग्लेशियर से एक रिवर का उद्गम होता है जिसको नाम दिया जाता है यमुना नदी। यह है हमारी यमुना नदी, और यमुना की भी कई सहायक नदियां हैं जैसे कि लाइक चंबल, सिंध, बेतवा। यदि आपने मेरे ये वीडियोस नहीं देखे हैं तो ये वीडियोस आपके लिए काफी काम के हैं, एक बार आप जाकर इसको देख सकते हैं। चंबल, सिंध, बेतवा, केन, है ना, यहां पर फिर सोन टोंस आती हैं। यहां पर बेतवा और केन के मध्य में भी एक प्रोजेक्ट चलाया गया था इसी एनआरएलपी के तहत, और इसको कॉल किया गया था केन बेतवा लिंकिंग प्रोजेक्ट। और यहीं पर याद रखें कि इसी चंबल नदी पर भी एक प्रोजेक्ट चलाया गया था और इसी का जल निकालकर आप किसमें डालते हैं? क्षिप्रा नदी में। यानी कि यहां पर जिस प्रकार एमपी में यह परियोजना कारगर हुई उसी प्रकार से अब यह परियोजना बिहार में कारगर होने वाली है। यानी कि जो बिहार का शोक था अब इसको कम किया जाना प्रस्तावित है कि सर इसके प्रभाव को ओवरकम कैसे किया जाए, क्योंकि मानसून काल में यह बहुत ही ज्यादा विनाशकारी स्थिति उत्पन्न करती है। याद रखिएगा यह आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसा कि मैंने अभी बताया आपको कि 76 किलोमीटर लंबा चैनल बनाना है, यानी कि चैनल का मतलब आप समझें कि भाई एक नहर का निर्माण यहां पर किया जाना है और इसके द्वारा लगभग लगभग 2.14 लाख हेक्टेयर के क्षेत्र में सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना इसके अलावा यह है कि भाई StudyIQ के ये जो P2I बैचेस थे जो कि हमने आपके लिए प्रतिज्ञा बैचेस बेसिकली लॉन्च किए थे, इनकी अंतिम डेट आज है और यदि आप अभी इन बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका हो सकता है अपनी पूरी UPSC की जर्नी को फ्री ऑफ कॉस्ट अवेल करने का। यानी कि यदि मैं आपके साथ बात करूं तो यहां पर एकेबी लाइव कोड के साथ जब आप इन बैचेस को ज्वाइन करेंगे तो यह आपको चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में देखने के लिए मिलेंगे। परंतु मैं आपको बता दूं बच्चे कि ये टेक्निकलिटी में आपके लिए फ्री है। किस प्रकार से? तो यदि मान लीजिए आगामी वर्ष में आप UPSC का प्री क्वालिफाई करते हैं तो ये पूरी की पूरी फीस आपको रिटर्न कर दी जाएगी। यहां पर वे छात्र जो इस फीस को नहीं दे पा रहे हैं या फिर इस फीस को अ, अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, उनके लिए यह एक मोटिवेशन हो सकता है कि सर हमने फीस दी है और अब हमारा टारगेट है कि हमें यह 2025 का प्री क्वालिफाई करना ही है। याद रखिएगा ये कोई बड़ा अमाउंट नहीं है, परंतु उन छात्र छात्राओं के लिए बड़ा अमाउंट हो सकता है जो बहुत ही मध्यम वर्गीय परिवार से आते हैं और उनके लिए यह एक मोटिवेशन हो सकता है। कई छात्र छात्राओं के लिए यह कोई भी बड़ा अमाउंट नहीं है कि भाई इसमें क्या मोटिवेशन आएगा, परंतु उन छात्र छात्राओं के लिए जिनके लिए अमाउंट बड़ा है, मैं 100% गारंटी के साथ बोलता हूं कि उनके लिए यह एक मोटिवेशन की तरह व्यवहार करेगा। कारण यह है कि उनकी पूरी UPSC की प्रिपरेशन फ्री ऑफ कॉस्ट कराने का जिम्मा उठा लिया है StudyIQ IAS हिंदी ने। और यदि आप इन बैचेस को ज्वाइन करते हैं तो याद रखें नॉट ओनली प्री, प्री के बाद मेंस, मेंस के बाद इंटरव्यू, इन सभी की तैयारी आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट होने वाली है। बस आपको मन लगाकर StudyIQ IAS के हिंदी वर्टिकल के एक्सपर्ट फैकल्टी के साथ, गाइडेंस के साथ तैयारी करते जाना है। अर्थात यहां पर आपको लाइव क्लासेस 3 आवर की डेली लाइव क्लासेस होती हैं, 1000 प्लस आवर की लाइव क्लासेस आपको मिलेंगी, एसआईपी प्रोग्राम मिलेगा, एसआईएम प्रोग्राम मिलेगा, एमआरपी प्रोग्राम यहां पर ऐड है, आईजीबी प्रोग्राम है और साथ में पूरे नोट्स हैं, हैंडआउट्स हैं और साथ में यहां पर लगभग 2 से 2.5 वर्षों का सफर आप तय करेंगे, वो भी StudyIQ IAS हिंदी के खर्चे पर। तो यहां पर एक बहुत ही सुनहरा मौका है। मैं यहां पर इसलिए बात कर रहा हूं क्योंकि आज इसकी अंतिम डेट है। फिर इसके बाद प्राइस आपके थोड़े से हाइक हो जाएंगे क्योंकि अभी वर्तमान में मानसून धमाका सेल चल रही है और यदि आप एकेबी लाइव कोड का यूज करते हैं तो ये आपको चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे में बैच प्राप्त होने वाला है। तो यदि आप अभी भी इनमें ज्वाइन नहीं हुए हैं तो जल्द से जल्द जल्द से जल्द आप इन बैचेस का पार्ट बने और मिलते हैं इन्हीं बैचेस की लाइव क्लासेस में जब हमारी ज्योग्राफी की क्लास लगेगी। एक और इंपॉर्टेंट बात कि यहां पर पॉलिटी आपको पढ़ाने वाले हैं अमृत उपाध्याय सर, है ना, यानी कि जिस घड़ी का आप बहुत बेसब्री से वेट कर रहे थे कि सर मुझे अमृत उपाध्याय सर से पढ़ना है, उनके गाइडेंस में मुझे तैयारी करना है, तो भाई वो घड़ी भी आ चुकी है कि पॉलिटी की क्लास अमृत उपाध्याय सर ले रहे हैं। तो यदि पार्ट नहीं बने तो जल्दी से जाएं, वेबसाइट पर क्लिक करें और यदि कुछ भी डाउट होता है तो आप मैनेजमेंट से संपर्क करें। धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।